नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि जो हमारा मोबाइल है वह हैंग किस कारण से होता है। कहीं ये आपकी आदत ही तो नहीं है कि आप बार-बार उसी आदत को अपनाते हैं जिसके कारण ही आपका मोबाइल हैंग होता है। बार-बार आप रिपेयर सिस्टम कर लेते हैं, बार-बार आप मोबाइल को रिस्टार्ट करते हैं, बार-बार आप अपने मोबाइल को सॉफ्टवेयर है आपके मोबाइल का उसे डाउनलोड कर लेते हैं। ऐसा कुछ भी मत कीजिए। आपका मोबाइल बिना रिस्टोर किए बिना प्रॉब्लम के चलेगा अगर आपने इस ट्रिक को अपना लिया। यह ट्रिक बहुत ही अलग है दोस्तों। बहुत सी यूट्यूब पर बहुत सी वीडियो डली हुई है कि मोबाइल फ़ोन को हैंग होने से कैसे बचाएं, मोबाइल फ़ोन हैंग क्यों होता है, इस तरह की बहुत सी वीडियो बनी हुई है। लेकिन जो आज मैं आपको इस ट्रिक के बारे में बताने वाला हूँ ना, जिसको देखकर आपके होश ही उड़ जाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए तो आपको क्या करना है कि हमारा मोबाइल फ़ोन कहाँ से हैंग होता है इसकी जानकारी का पता लगाना है। सबसे पहले आपको क्या करना है कि प्ले स्टोर में जाना है। आप प्ले स्टोर में जाएंगे तो आपको पता ही होगा कि जब भी आप कोई सॉफ्टवेयर या ऐप डाउनलोड करते हैं, आप ऐप तो डाउनलोड कर लेते हैं, लेकिन आपका काम हो जाने के बाद, जैसे मान लो आपने कोई गेम डाउनलोड कर लिया, उससे आप गेम भी खेल लिए, पर आप उसे वहाँ से अपनी होम स्क्रीन पर से डिलीट तो कर देते हैं, लेकिन आप उसे प्ले स्टोर में से डिलीट नहीं करते हैं। तो आपको मैं बताऊंगा उसे डिलीट कहाँ पर करना है, कैसे करना है। तो आपको यहाँ पर थ्री डॉट दिख रहे हैं, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर माई ऐप एंड गेम्स पर क्लिक कर देना है। मैं भी डाटा चालू करूँगा, मेरा डाटा चालू नहीं था, है ना। डाटा चालू करने के बाद देखिए मैंने क्लिक किया था। क्लिक करने के बाद मेरे यहाँ पर अपडेट आया, इंसुलेटेड आया, इंस्टॉल्ड आया और लाइब्रेरी आया। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर लाइब्रेरी पर जाना है। अब देखिए आप कितने भी ऐप डाउनलोड करते हो, पहले भी किए थे, अब भी कर रहे हो, तो आपकी जो ये सारे लिस्ट हैं वो सारी लिस्ट आ जाएगी, आपने कितने डाउनलोड किए थे। तो आपका मोबाइल पहले तो यहाँ से हैंग होता है भाई, बहुत सारी ये जो भरी है ये भरी रहती है, तो आप इन्हें ऐसे करके रिमूव करते जाइए और इसे क्लियर कर दीजिए एकदम। अब दूसरी ट्रिक मैं बताऊंगा आपको कि अपने जो मोबाइल है इसकी फ़ाइल मैनेजर में जाना है। फ़ाइल मैनेजर में जाने के बाद आपको ऑल फाइल पर क्लिक करना है। फ़ोन स्टोरेज में जाना है, न कि एसडी कार्ड में। आपका फ़ोन एसडी कार्ड से हैंग नहीं होता है, आपका फ़ोन फ़ोन की मेमोरी से ही हैंग होता है। तो आपके सामने मोबाइल में आपको ये जो बिना काम के हैं, जैसे com dot U C mobile, Intel, chess, business card maker, breakup, Android को तो आपको कर उड़ाना ही नहीं है, इसे तो डिलीट मत ही कीजिए। डम्पस्टर, लेजी लिस्ट, मूवीज़, ये क्या है फालतू के ऑप्शन है। तो आपको यहाँ पर एडिट पर क्लिक करना है और इन्हें डिलीट कर देना है। भाई हमारे काम के नहीं तो हम क्यों रखें इन्हें, तो आप इसे डिलीट कर दीजिए। यहाँ से भी आपका Phone hang hone se बचेगा। अब तीसरा तरीका मैं जो बताने वाला हूँ ना, उसके बाद आप कहेंगे कि वाह यार क्या वीडियो बनाई है भाई आपने। तो चलिए सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने यूसी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। इस एप्लीकेशन से सभी का मोबाइल इतना हैंग होता है कि पूछो ही मत भाई, कितना ही नया डाउनलोड कर लो फिर भी हैंग ही रहता है। देखिए आप, मेरे भी इतना हैंग चल रहा है कि मैं आपको बता नहीं सकता। तो आपको क्या करना है कि मेन्यू पर जाना है। मेन्यू पर जाएंगे तो डाउनलोड पर क्लिक कीजिए। डाउनलोड करते हैं आप कोई भी चीज़ को, है ना। तो आपको क्या करना है कि जो अपनी फ़ाइल होती है, ये गिफ्ट आ रहे हैं बार बार, डाउनलोड पर क्लिक करना है। डाउनलोड पर क्लिक कीजिए, थोड़ा टाइम लगेगा और आपको यहाँ पर हिस्टोरी बुकमार्क्स पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही यहाँ क्लिक करेंगे तो आपको बुकमार्क्स दिखेगा, ये तो खाली ही रहता है, लेकिन इसके बाद आपको यहाँ पर हिस्टोरी पर क्लिक कर देना है। तो आपको यहाँ से जो भी आप जितने भी सर्च करते हैं वो आपके इसमें रहता है। तो आपको ये देखिए बहुत सारी लिस्ट पड़ी है, कब की पड़ी है पता नहीं है। तो इसको भी आपको यहाँ से क्या करना है, क्लियर कर देना है, यानी कि डिलीट कर देना है, जिससे कि आपका मोबाइल हैंग होने से बहुत बचेगा। दोस्तों अगर आपने ये तीन तरीके अपना लिए ना तो आपका मोबाइल बहुत ही सुपर फास्ट चलेगा। दोस्तों मैं कोई झूठी वीडियो नहीं बना रहा हूँ भाई कि आप मेरी वीडियो को देखें। मैंने अपने मोबाइल में भी यही ट्रिक अपनाई थी, इसलिए मैंने ये वीडियो बना दी। अगर आपको अच्छी लगे तो ये ट्रिक अपनाना, नहीं लगे तो मत अपनाना, आगे आपकी मर्जी, मैंने तो बता दिया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को आज ही सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को भी दबाओ ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।